हाँ, हाँ, रोना नहीं है माता, रोना नहीं है। देखो लाखों लोगों में तुम्हें बुला लिया, अब तुम रो रही हो, हंसो। हम कैसे बड़ी टेंशन में भी हंसते रहते हैं, हंसो, बंद करो आंसू। कहां से आई हो? सोनीपत। सोना है वहां? सोनीपत में सोना है कि नहीं है, कि नाम ही भरा है? है, चला गया। जय सियाराम। पहली बार आई हो, किसी को अपना विषय बताया तो नहीं है? Haryana वालों सीताराम बोलो, क्या बात है, क्या जानना है, बता देंगे हम। और जी हाँ, और एक और, ठीक, एक और, चार बातें हैं आपकी। पहला, घर में कलेश पितृ के बारे में जानने आई हैं। पितृदेवता को स्थान दिया है, आपके पितृदेवता जोड़ा से हैं, वर्तमान में एक की पूजा कर रही हैं, आपके पितृदेवता दो हैं, उन्हीं के सगे दादाजी हैं जिनको तुमने बैठाया है। नंबर दो, कर्ज बना, धन की तंगी बनी, पति भी परेशान। नंबर तीन, लाली यानी बेटी के विवाह की अर्जी लगाई, उसका उत्तर दिशा के कोण में रिश्तेदारी के माध्यम से अगले साल अच्छा घर बर प्राप्त हो जाएगा, आशीर्वाद है। बराबर। सो उनका नहीं आया है, इनको अभी पूजन लगातार जारी रखना है और सफेद रंग का ध्वज लगाना है। घर में बड़ी दिक्कत है, ये सब तुम्हारे विपरीत हैं। तुम्हारी सासू माँ भी विपरीत ही है, पूजा पाठ के भी विपरीत है, बात उल्टी सीधा बोलती है, पाखंडवाद का तुम पे आरोप लगाती है। रो मत। पति भी तुम्हारे विचित्र हैं पूजा पाठ के मामले में।
कलेश भी बहुत हो रहा है। आपने जो स्थान दिया वो नंबर सेवा जारी रखो, सफेद ध्वज लगाना है, शेष विधि हम कर दे भी। बागेश्वर धाम आइयो, हम कवच दे देंगे। अभी वर्तमान में अन्य कोई उपाय की आवश्यकता नहीं है। एक गलती भर जरूर आई, ये तुम जगह जगह जो भटक रही हो पितृ के चक्कर में, चौकियों पे गई हो, गलत बात है। चौकियों पे जाकर के अपने पितरों का नुकसान मत कराओ, बजरंग बली के चरण पकड़ो। अब तुम्हें कहीं पर भी जाने की आवश्यकता नहीं है। और एक विधर्मी के पास भी गई हो, उनके पास भी अब जाने की आवश्यकता नहीं है। अब हलीउल्लाह वालों के चक्कर में पड़ने की आवश्यकता नहीं है। कोई संदेह? एकदम सही। जाओ, हमें गुरु ना बनाओ, बालाजी यहाँ गुरु बनाओ, हम तो पागल आदमी हैं। मंत्र धाम पर दीक्षा समारोह में गुरु पूर्णिमा पे आ जाइए, ठीक? खुश जाओ।